एक और जो छोटी सी जो पहचान जो है वो मैं बताना चाहूँगा कि ये जो बम्पर है उसके जो नीचे जो ये चीज़ है ना, ये चीज़ अगर लगी हुई हो। जी हाँ, ये है मेरी पंच की बुकिंग। हवा ज़्यादा तेज़ चल रही है, आपने डेट देख ही ली होगी। ये डेट को बुक करी थी मैंने 12/9/2021 को, मतलब कि जब ऑफिशियल बुकिंग वगैरह स्टार्ट भी नहीं हुई थी मैंने तभी पंच को बुक कर दिया था। लेकिन आप सब लोगों के क्वेश्चन ये है कि क्या आप पंच खरीद रहे हो कि नहीं खरीद रहे हो। मैं आपको बता दूं कि पंच जो है वो बेहद अच्छी गाड़ी है, लेकिन ओवर प्राइस थोड़ी सी आई है। लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो इसका बेस मॉडल जो है वो डेफिनेटली उठा लीजिए आप, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ भाई, मैंने नहीं खरीदी। क्यों नहीं खरीदी? मैंने इसलिए नहीं खरीदी, ये गाड़ी मैंने खरीद ली। ये गाड़ी है फोर्ड की फीगो। फीगो जो है ये डीजल वेरिएंट है, 2016 के एंड का मॉडल है और काफ़ी कम चली हुई, लगभग साठ हज़ार के आसपास चली हुई दोस्त मेरे को मिल गई थी। मेरी नीड क्या थी? मेरी नीड थी कि मेरे को रनिंग कॉस्ट जो है वो काफ़ी कम पड़े गाड़ी की, मेरे को काफ़ी ज़्यादा चलना होता है, ठीक है। साठ हज़ार के आसपास ये चली हुई मिली थी, अभी 65 के आसपास जो है वो हो गई है ये गाड़ी। तो डेफिनेटली ये मेरे लिए ज़्यादा बेहतर एक पैकेज हो गया है। मेरे को एक तो पंच से काफ़ी सस्ती पड़ी ये गाड़ी, दूसरी चीज़ कि ये निकालती है 24-25 के आसपास की एवरेज, पंच निकालती है आपकी 16 की एवरेज, वो थी पेट्रोल के अंदर, ये है डीजल के अंदर। ये है डीजल के अंदर टॉप मोस्ट वेरिएंट, मतलब कि टॉप वेरिएंट जो है वो है, इसके अंदर सारे मेरे को फीचर्स मिलते हैं, वो बेस मॉडल मिलता है दोस्त। तो ये कहीं ना कहीं चीज़ें आ गई थी मेरी नीड के अकॉर्डिंग जो है ये ज़्यादा मेरे को परफेक्ट बैठ रही थी। अगर मेरे को लेनी ही नई गाड़ी होती तो मैं पंच उठा लेता, ठीक है। तो अगर आपको लेनी ही नई गाड़ी है देन डेफिनेटली आप पंच उठा सकते हैं। लेकिन अगर आप हमेशा, मैं यही कहूँगा कि एक अच्छी यूज्ड गाड़ी जो अगर आपको मिल जाती है वो कहीं ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होती है। तो इस हिसाब से मेरे को ये कहीं ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगी। एक और चीज़ मैं बात बता दूं कि मैं आ, किसी की ऐड नहीं करूंगा, लेकिन मैंने एक ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म से ये ज़रूर उठाई है। उसके बावजूद भी भाई सुनो, मैंने उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं करा, मैंने अपनी तफ्तीशबाजी करी। ये आप लोगों को भी मैं बोल रहा हूँ, आप भी करना। ये गाड़ी मैंने पंद्रह से बीस हज़ार रुपये महंगी ज़रूर उठाई है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि क्या ये 95% तक टायर जो हैं वो नए मिले मेरे को। दूसरी चीज़, इसका इंश्योरेंस पूरे एक साल का जो है वो मिल गया मेरे को। और क्योंकि जब मैंने तफ्तीश करी थी इस गाड़ी की, सर्विस रिकॉर्ड वगैरह चेक करवाया था, जो भी मेरा फोर्ड के अंदर लिंक था, वो चौंक गया। वो बोला कि जी इस गाड़ी के बारे में क्यों पूछ रहे हो, ये तो उनकी गाड़ी है। मैंने कहा हाँ ये तो उनकी गाड़ी है, क्या हुआ? करे इसके पाँच दिन पहले मैंने सर्विस करी एक पूरी कंप्लीट, इसका तो सर्विस रिकॉर्ड मेरे मेरे पास ही आती है हमेशा सर्विस के लिए, और इसकी ज़्यादातर मैं ही करता हूँ सर्विस। मैंने कहा तो ले लूँ? कह रहे बेच रहे हैं। मैंने कहा हाँ। कह रहे ले लूँ? कह रहे हाँ खुशी खुशी ले लो आप, कोई टेंशन नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। तो वो वहाँ पर मैच कर गई चीज़ें। तो अगर कई बार अगर ऐसा होता है, ठीक है, कि हाँ कोई अच्छी यूज्ड गाड़ी आपको मिल जाती है ना, तो दस, पंद्रह, बीस हज़ार रुपये ऊपर नीचे मत देखा करो। हो सकता है कि आपको यूज्ड गाड़ी लेकर के उसके ऊपर बाद में लगाने पड़ जाएं। आप एक बार तो आ, खुश हो जाओ कि यार मतलब कि सही प्राइस के अंदर आपको गाड़ी मिल गई, लेकिन उसके ऊपर लगाने पड़ जाएं आपको। अच्छी बात है, आप नेगोशिएट करो, कम लेकर के आओ प्राइस को, वो एक अच्छी बात है। लेकिन इंजन की कंडीशन अच्छी होनी चाहिए, नॉन एक्सीडेंटल गाड़ी होनी चाहिए और ये सारे रिक्वायरमेंट्स जो है वो भी आपकी पूरी करे हुए। ये था, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ इसका पूरा जो है हुलिया दिखा देता हूँ, <laughs> ठीक है। तो कुछ इस टाइप की जो है ये गाड़ी दिखाई दे रही है दोस्तों, देख लो भाई, बिल्कुल ही नई जैसी है। कोई भी कहीं पर भी कोई भी हल्का फुल्का यार 2016 से है, जैसे कि यहाँ पर एक हल्का सा ये स्क्रैच टाइप से हो गए, तो ये इस टाइप के जो है ना, इस टाइप के चलते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। कहीं से भी कोई रिपेंट नहीं है, कहीं से भी ठुकी नहीं है, किसी से भी मतलब कुछ भी नहीं है, बिल्कुल क्लीन एक इसकी जो हिस्ट्री जो है, मतलब कह सकते हो कि बिल्कुल ही शरीफ घर की थी ये, ठीक है। और अच्छी बात ये है कि ये वाला जो कलर है ये हमेशा चमकता भी रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको एक बार ये अंदर से भी दिखा देता हूँ। स्टीयरिंग वगैरह के ऊपर आपको जो कंट्रोल है वो भी सारे मिल जाते हैं इसमें। ये डिस्टेंस टू एम्प्टी वगैरह है, 248 किलोमीटर और चलेगी। ये सारी चीज़ें आप देख लीजिए। अभी यहाँ पर 19.4 की एवरेज, मतलब कि इलाका आपको दिखा दूंगी कैसा है, देखो। तो ये तो रहा भाई, ये चीज़ स्टीयरिंग के ऊपर कंट्रोल है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल वगैरह है। तो आप देख रहे हैं कि चाहने की जो है वो सारी चीज़ें मेरे को इस गाड़ी के अंदर मिल गई मेरी, ठीक है। तो फिर मैं पंच को लेकर के क्या फ़ायदा था, पंच नहीं लेना ही ज़्यादा समझदारी थी ना। तो अगर आप अगर यूज्ड गाड़ी भी देख सकते हैं तो डेफिनेटली आप यूज्ड गाड़ी के ऊपर चले जाइए, और अगर आपको लेनी ही नहीं है तो आप बेझिझक पंच के ऊपर भी जा सकते हैं, लेकिन उसका सिर्फ बेस मॉडल। वैसे एक और मैं बात बताऊं कि मेरा जो फर्स्ट चॉइस थी वो तो फ्री स्टाइल थी दोस्त, लेकिन सारी चीज़ें पूरी भी नहीं हो सकती जब आप यूज्ड गाड़ी देखते हो तो। तो ये था एक अपडेट कि हाँ भाई मैं पंच ले रहा हूँ कि नहीं ले रहा हूँ, रीज़न मेरा ना लेने का वो चीज़, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी मैसेज के साथ कि अगर गाड़ी कोई भी हो, फोर व्हीलर अगर चलाते हैं तो सीट बेल्ट जरूर डालिएगा, अगर टू व्हीलर चलाते हैं तो हेलमेट जरूर पहनिएगा, और हाँ Instagram के ऊपर फॉलो करना मत भूलिए। जय हिंद, जय भारत। इंजन की कंडीशन वगैरह जो है वो भी बिल्कुल साफ, नीट एंड क्लीन थी, ठीक है। कोई भी कहीं से भी ऐसा लगा नहीं कि कहीं से भी कोई एक्सीडेंटल वगैरह है, मतलब सर्विस रिकॉर्ड में तो मिला ही नहीं, और वैसे भी गाड़ी नहीं थी कहीं पर भी, तो ये एक अच्छी बात है। एक और जो छोटी सी जो पहचान जो है वो मैं बताना चाहूँगा कि ये जो बम्पर है उसके जो नीचे जो ये चीज़ है ना, ये चीज़ अगर लगी हुई हो तो ये समझ लेना कि हाँ वो ज़्यादा रफ टफ तरीके से नहीं चली है गाड़ी, क्योंकि अमूमन ऐसा होता है कि अगर इनकेस गाड़ी का बम्पर अगर चेंज होता है तो वो लोग ये चीज़ नहीं लगवाते वापस, ठीक है। तो ये छोटे-छोटे कुछ एक पॉइंट्स होते हैं यूज्ड गाड़ी देखने के भी, किसी गाड़ी के अंदर कुछ, किसी गाड़ी के अंदर कुछ। तो डोंट वरी, इसके लिए बहुत जल्द बहुत ही अच्छा वीडियो आपके लिए आने वाला है, ठीक है। तो फॉरवर्ड हो जाओगे सारे। <laughs>